इन स्कूल वालों ने तो लूट मचा रखी है। एक दस रुपए की कॉपी जो है चालीस पचास रुपए में बेचते हैं, एक अस्सी नब्बे रुपए की जो किताब आती है वो चार सौ पांच सौ रुपए में बेचते हैं। यहां तक कि माँ बाप को भी फोर्स किया जाता है कि आप अपने बच्चे के लिए जो ड्रेस है, बैग है, पेन है, पेंसिल है, वो भी स्कूल से ही खरीदो या किसी ऐसी दुकान से खरीदो जिसके बारे में स्कूल वाले ही बताएंगे। तो ये लूट कब तक चलेगी और ये कैसे बंद होगी, आज उसी के बारे में आपको बताने वाला हूं। और अपनी सरकार ने, अपनी भारत की सरकार ने ऐसे लुटेरे स्कूल वालों के लिए क्या क्या नए नियम बताए वो भी आज आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं। देखिए, कोई भी माँ बाप है ना, हर माँ बाप अपने बच्चे के लिए सपना देखता है भाई उसका बच्चा ना एक ऐसे स्कूल में पढ़े जिस स्कूल में वो माँ बाप खुद नहीं पढ़ सका और उसका बच्चा माँ बाप से ज्यादा शिक्षा हासिल करे। इसीलिए माँ बाप क्या करता है, बेस्ट से बेस्ट स्कूल डिसाइड करता है अपने बच्चे के लिए। लेकिन वो स्कूल वाले और भी ज्यादा लूट मचा देते हैं, उस चीज का फायदा उठाते हैं। अब वो माँ बाप को है ना उलझा तो लेते हैं, बातों में उलझा लेते हैं, क्लासरूम में दिखा के उलझा लेते हैं। देखो, आप ऐसे स्कूल में नहीं पढ़ सके, आपका बच्चा पढ़ेगा स्मार्ट क्लासरूम में, ऐसे ऐसी जो है ना आपके क्लासरूम में नहीं लगे हुए थे आपके बच्चे के क्लास में। अब वो माँ बाप को बुला लेते हैं, माँ बाप को बहला लेते हैं, फुसला लेते हैं और उसी चक्कर में माँ बाप को कहते हैं कि आपको कहीं घूमने की जरूरत नहीं है, आप हमारे यहाँ से पूरा पैकेज लो या उस दुकान से लो, आपका काम बन गया। यानी कि पैसा फेंको तमाशा देखो। लेकिन ये गैर कानूनी है my dear. अब कानून जो ये कहता है कि गैर कानूनी काम अगर हो रहा है उसको सहना भी एक अपराध है। और अगर आप ऐसे माँ बाप हैं जो ऐसी लूट के शिकार हो चुके हैं, कैसे कार्रवाई होगी वो बताता हूं। देखो, पहली चीज तो कोई भी स्कूल वाला कोई किताबें, कोई रबड़ पेंसिल नहीं बेच सकता है, कोई भी स्टेशनरी का माल नहीं बेच सकता है। और अगर वो ऐसा बेचता है तो उसने कर दिया गैर कानूनी काम। और उसके लिए, उस गैर कानूनी काम के लिए आप क्या कर सकते हो, आप जो भी आपके नजदीकी एसडीएम है उसको आप सूचना दे सकते हो और उसके ऊपर दो लाख रुपए तक का जुर्माना स्कूल के ऊपर लग सकता है। अगर वो स्कूल वाला किसी दुकान की तरफ इशारा कर रहा है, आपको उस दुकान से ही माल खरीदना है या मेरे स्कूल से ही माल खरीदना है अपने बच्चे के लिए, ये गैर कानूनी काम है। अब ये दो, दो लाख वाली जो स्कीम है ये मध्य प्रदेश सरकार ने की है अभी मार्च दो हज़ार चौबीस के अंदर, कि अगर जो नया सेशन जो स्टार्ट हो रहा है एक अप्रैल से लेके एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से, अगर मध्य प्रदेश के अंदर कोई भी स्कूल क्या करता है, अब अगर किसी माँ बाप को फोर्स करता है कि वहीं से ड्रेस खरीदना है या वहीं से पेंसिल प्रकार खरीदनी है, तो जाके अपने नजदीकी एसडीएम को सूचना दो, दो लाख रुपए तक का जुर्माना स्कूल के ऊपर लग सकता है। लेकिन अगर आप किसी दूसरे स्टेट से हैं तब दो लाख तो नहीं, लेकिन वहां पे जुर्माने का प्रावधान जरूर किया गया। वहां पे जुर्माना कितना भी लग सकता है, पांच लाख भी लग सकता है। यहाँ पे तो दो लाख तक है, सीमित है, पर यहाँ पे सीमित नहीं है। अगर आप हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, यूपी, बिहार कहीं से भी हो, अगर आपको लूटा जा रहा है, इशारा किया जा रहा है, तो आप ऐसा काम कर सकते हैं, कार्रवाई कर सकते हैं। लेकिन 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 हाँ हाँ दूसरी बात, दूसरी बात और भी अच्छी है। अगर आप अपने स्कूल, अपने बच्चे को जिस स्कूल में भेजते हो, आप पूरे साल का इनवॉइस आप उनसे ले सकते हैं। कहने का मतलब आप समझ गए होंगे, बिल आप ले सकते हो जी। अगर वो आपको बिल ना दे तो अब बिल नहीं देते हैं स्कूल वाले, क्यों नहीं देते वो इसलिए बता देता हूं। कुछ स्कूल वाले क्या करते हैं, स्टेशनरी अपने स्कूल के अंदर ही बेचते हैं। अब स्कूल क्या कर सकता है, एडमिशन फीस ऐड कर सकता है इनवॉइस के अंदर, मंथली फीस ऐड कर सकता है इनवॉइस के अंदर, जो वैन चार्ज होता है वो इंक्लूड करता है इनवॉइस के अंदर, कर भी सकता है, लेकिन स्टेशनरी का चार्ज इंक्लूड नहीं कर सकता। या फिर अगर उसने ऐसी कोई लवर टी शर्ट जो ड्रेसेस बेची है उसका चार्ज भी उसके अंदर इंक्लूड नहीं कर सकता। अब आपको बिल बना के देगा सिर्फ इन चीजों का, यानी कि अगर आपसे एक साल का तीन लाख रुपया लिया है तो आपको दो लाख रुपया थमा देगा, दो लाख का बिल थमा देगा, तीन का नहीं देगा, इसका बिल नहीं देगा। तो समझ जाना क्यों नहीं देगा, क्योंकि वो इसको बेचने की इनकी परमिशन ही नहीं है। अगर मेरे पास शराब बेचने की परमिशन ही नहीं है तो मैं शराब का बिल कैसे काट दूंगा, समझ गए ना। तो कोई मेडिकल वाला उसी चीज का बिल काट सकता ना जिसके पास बेचने की परमिशन है। तो जिस चीज के पर बेचने की उसके पास परमिशन ही नहीं है, अगर उसने आधा अधूरा बिल काट दिया तो फिर आपको क्या करना है, इनकम टैक्स को फोन कर देना है। My dear, आय हाय मजा आ जाएगा ना फिर तो। इनकम टैक्स का हेल्पलाइन नंबर आपको कहां से मिलेगा, गूगल से आप उठा सकते हो, कॉल करना, या मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इनकम टैक्स का नंबर दे दूंगा, फोन कर देना कि आपको जो बिल दिया है वो आधा अधूरा बिल दिया है, और आधा अधूरा बिल देना बहुत बड़ा अपराध है। यहां तक कि डॉक्यूमेंट के अंदर गड़बड़ी करना भी एक अपराध है, और एक चार सौ बीस का भी अपराध है कि जितना पैसा लिया उतना बिल देना बाबू, आधा बिल क्यों दे रहा है। तो आईपीसी सेक्शन सुना होगा ना, चार सौ बीस, सात साल की सजा होती है, ये भी लग जाएगा। इनकम टैक्स वाले भी लपेट देंगे और पुलिस भी लपेट देगी। तीसरी चीज और बता देता हूं, अगर स्कूल वाले क्या करते हैं, देखो बिल की बात आ गई तब बता रहा हूं, अगर कई बार क्या करते हैं, पहले अगर कुछ और चीजें बता दी जाती है, ठीक है, मैं वो फिल्म देख रहा था बारहवीं फेल, तब मेरे को ये चीज याद आ गई कि क्या करते हैं स्कूल वाले एक ऐसे पोस्टर लगा देते हैं बड़े बड़े, है ना, ये हमारे यहाँ से पढ़ के आईएएस बना, ये हमारे यहाँ से पढ़ के ये चीज बना है। अगर कोई ऐसे किसी स्टूडेंट का उन्होंने फोटो वोटो लगा रखा है और वो चीज फेक मिलती है, यानी कि पहले वो चकाचौंध दिखा देते हैं अपने स्कूल की और बाद में हा हा थू थू कुछ नहीं है, तो एक आईपीसी सेक्शन होता है, आईपीसी सेक्शन चार सौ सतारह, हाय हाय धोखे का सेक्शन लग जाता है। आप इनके एफआईआर करवा सकते हैं स्कूल वालों के, स्कूल वाले फंस जाएंगे अगर वो ऐसा कुछ कर रहे हैं तो। और यहां तक कि जो एक, एक नया नियम भी आया था, खैर वो स्कूलों पे लागू नहीं था वो नियम, तभी मैंने आपको चार सौ सतारह बताया, तो इसके तहत में आप उनके ऊपर कार्रवाई कर सकते हो। चौथी चीज, अगर आप मार्केट में जाते हैं किताबें लेने के लिए, यानी कि स्कूल वालों ने बताया अरे उस दुकान पे जाना, वहां पे जाके है ना हमारे स्कूल का नाम ले देना और वो तुमको किताबों का, अरे ये चीज देखी मैंने, बस जाके है ना ये बताना पड़ता है जी है ना फलाने स्कूल की किताबें दे दो। अंदर एक लड़का जाएगा और पूरा बंडल यानी कि बैग ही उठा के लेके आएगा, बोला जी बैग लो। अरे भाई वो पर्ची तो देख ले, बोला देख रखी है हमने पर्ची, इस बैग का रेट है तीन हजार रुपये, इसमें किताबें कुतुबे सब है, बैग भी साथ है, वो पूरा पैकेज तैयार रखते हैं भाई, ये ठीक है मेरे भाई। अगर उनमें से कोई किताबें नकली है, यानी कि जो रूल बना, जो स्टेट गवर्नमेंट के जो रूल है वो कहते हैं कि कोई भी स्कूल हो, चाहे वो निजी स्कूल हो या फिर अपना सरकारी स्कूल हो, एनसीईआरटी की बुक्स लगेंगी। और अगर कोई ऐसा प्राइवेट स्कूल है जो एनसीईआरटी की बुक तो लगवाता है लेकिन उनकी कॉपी पेस्ट लगवाता है, तो फिर आप उनके ऊपर मुकदमा दर्ज करवा सकते हो अगर वो बुक नकली है तो। एक सेक्शन होता है कॉपीराइट, कॉपीराइट, कॉपीराइट एक्ट का सेक्शन होता है सिक्सटी थ्री, सिक्सटी फाइव।
छह महीने से लेकर तीन साल तक की सजा होती है, पचास हजार से लेकर दो लाख रुपए तक का जुर्माना होता है इन सेक्शन के साथ में। साथ में चार सौ बीस लग जाएगा, ये आईपीसी का सेक्शन होता है, इसमें सात साल तक की सजा होती है। तो आप स्कूल वालों पे ये वाली कार्रवाई कर सकते हो। अब एक चीज और बता देता हूं, अब आप एसडीएम के यहाँ पे चक्कर काटोगे, क्या पता कार्रवाई हो या ना हो, ठीक है। आपके नजदीकी जो भी पुलिस स्टेशन है ना भाई, आप पुलिस स्टेशन पे जाके भी सूचना दे सकते हो। आप पुलिस को सिर्फ ये बताना है कि किसी स्कूल के अंदर है ना स्टेशनरी बेची जा रही है, अगर वो स्कूल के अंदर कोई ऐसी स्टेशनरी बेची जा रही है, कोई बुक्स बेची जा रही है, तो गैर कानूनी काम है। और अगर कोई ऐसा गैर कानूनी काम पुलिस के सामने होता है या पुलिस को उसके नॉलेज में आता है, तो एक सीआरपीसी सेक्शन एक सौ दो होता है, पुलिस क्या कर सकती है, उस प्रॉपर्टी को जब्त कर सकती है। तो स्कूल के अंदर जो किताबें स्टेशनरी रखी है ना, पुलिस चाहे तो उस प्रॉपर्टी को जब्त कर सकती है जी, और उस स्कूल के ऊपर फिर ऐसा कोई जुर्माना वगैरह भी लग सकता है। इसके अलावा अगर आप कोई कोर्ट कचहरी जाना चाहते हैं, ये तो थी आपकी घर बैठे, आप पुलिस को घर बैठे सूचना दे सकते हो, आप एसडीएम को भी घर बैठे सूचना दे सकते हो हेल्पलाइन नंबर पे। लेकिन अगर आप वो है ना कि मेरे को तो तसल्ली बख्श कार्रवाई करवानी है और मेरे को मुआवजा चाहिए, अगर आपको मुआवजा चाहिए फिर जाना पड़ेगा आपको कंज्यूमर कोर्ट के अंदर। कंज्यूमर कोर्ट में आपके साथ में जो भी गलत व्यवहार किया है, यानी कि आपको फोर्स किया जा रहा है कि आप वहीं से ड्रेस खरीदो, वहीं से किताबें खरीदो, तो उसके लिए फिर आपको मुआवजा भी दिलवाएगी, मुआवजा दिलवाएगी कोर्ट, ना एसडीएम दिलवाएगा ना पुलिस दिलवाएगी। तो स्कूल वालों ने जो लूट मचा रखी है, आपके साथ कैसे लूट मचा, मचा रखी है, प्लीज आप मेरे को जरूर बताएं। कमेंट बॉक्स खुला है आपके साथ में। अगर आप भी ऐसे माँ बाप हैं, कैसे उन्होंने लूट मचा रखी है, कैसे आपको लूटा जा रहा है, आप मेरे को जरूर कमेंट करके बताएं ताकि मेरे को और जानकारी मिल सके। क्योंकि अभी तक मेरे पास सिर्फ इतनी जानकारी आई है कि ऐसी ऐसी लूट मचा रखी है, कोई और चीजें भी हो सकती है, ठीक है। एक चीज और भी जो मेरे को ध्यान आ गई, वो कहते हैं ना कि स्टार्टिंग में बता दिया जी सिर्फ एक लाख रुपया लगेगा और कुछ नहीं, फिर बीच में कहते हैं कभी पाँच सौ ले आओ, कभी सात सौ ले आओ, कभी आठ सौ ले आओ, वो भी एक दुर्व्यवहार है। कंज्यूमर एक्ट का एक सेक्शन होता है अट्ठासी, हाय हाय छह महीने की सजा और बीस लाख जुर्माना, ओ भाई हाँ ये सेक्शन लग जाएगा। ये कंज्यूमर एक्ट का मैंने बताया ना, इसके लिए सिविल कोर्ट जाना पड़ेगा। अगर बीच में पैसे मांगते हैं, अरे गुड़िया तेरे पापा को बोलना सात सौ रुपये लेके आए, आज आठ सौ लेके आए, आज हजार लेके आए, क्यों पापा ने नोट छापने की मशीन लगा रखी है, तो ये सेक्शन लग जाएगा, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना है, जो ऐसे लुटेरे स्कूल वाले बैठे हैं आप उनके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं। मैंने फिर कहा आपके साथ में कैसे लूट हो रही है आप मेरे को जरूर बताएं, ऐसे आप इन कार्रवाइयों को रोक सकते हैं। देखो भाई ऐसा है, सच्चाई बता देता हूँ, सभी नहीं होते। मान के चलो एक स्कूल के अंदर अगर सौ बच्चे हैं, उनमें से उन सौ बच्चों में से दस के माँ बाप ऐसे होंगे जो टेंशन फ्री रहना चाहते हैं कि स्कूल वाले एक बार बोल दे भाई हम है ना बच्चे का पूरा टेंडर उठा देंगे एक साल का, आप हमको ढाई लाख दे दो, ये ढाई लाख का चेक लो। दस माँ बाप चाहते हैं कि यार टेंशन फ्री, कौन किताबें वगैरह लेते घूमता फिरेगा। लेकिन जो नब्बे माँ बाप है ना, उन दस की वजह से उन नब्बे माँ बाप फीस जाते हैं। उन नब्बे को एहसास होता है यार, अब देखो स्कूल वाले तो ये सोचेंगे ना, जैसे दस माँ बाप है ऐसे ये नब्बे माँ बाप होते तो हमारी तो बल्ले बल्ले हो जाती, कि जैसे इन्होंने चेक काट काट के दे दिया पूरे साल का, ये नब्बे माँ बाप और दे देते तो और अच्छा होता। अब स्कूल वाले तो यही सोचेंगे, लेकिन वो नब्बे माँ बाप पिस चुके हैं। अब हर कोई चाहता है कि मेरा बच्चा स्कूल में पढ़े। अच्छा एक चीज और भी बता देता हूँ, अगर कोई स्कूल वाला ये कहता है कि अगर ड्रेसें आपने वहां से नहीं खरीदी जहां से हमने कहा, हम आपके बच्चे का एडमिशन नहीं लेंगे, तब भी आप उनके ऊपर क्या कर सकते हो, एक सिविल सूट चला सकते हो कोर्ट के अंदर, वो भी कंज्यूमर एक्ट के अकॉर्डिंग चलेगा। अगर दुकान खोली है तो सामान बेचने के लिए खरीदी है, और अगर आपका बच्चा वहां पढ़ने के लायक है तो उनको एडमिशन लेना पड़ेगा, मना नहीं कर सकते। सी-, स्कूल भी सीज हो सकता है, यानी कि उनकी जो प्रमाणिकता है वो कैंसिल भी हो सकती है। बच्चे पढ़ाने के लिए तो स्कूल है, और क्या हलवाई बनाने के लिए, समझ गए ना, तो मना नहीं कर सकते, डरने की जरूरत नहीं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो यह कुछ जानकारी थी। स्कूल वालों ने अगर लूट मचा रखी है तो आप ऐसे उनके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है, क्या आपकी राय है, आप जरूर बताएं। कमेंट बॉक्स खुला है। अच्छा लगा इसको लाइक कर लीजिए वीडियो, नहीं अच्छा लगा इसको डिसलाइक कर लीजिए, ये भी आपके पास में राइट है। और अगर अच्छा लगा तो इसको शेयर कर लीजिए। ऐसी ही कानूनी जानकारी अगर आपको चाहिए या किसी और टॉपिक पे जानकारी चाहिए उस टॉपिक के बारे में जो आप जानना चाहते हो, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट, कमेंट बॉक्स में लिख दें, वो आपका जो टॉपिक है वो कमेंट बॉक्स में लिख दें, मैं आपको वीडियो जरूर बना के दे दूंगा। तो thank you, thank you my dear. मेरे से अगर संपर्क करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे लिंक मिल जाएंगे। तो ये कुछ जानकारी थी। अगर स्कूल वालों ने लूट मचा रखी यानी कि लुटेरे स्कूल वाले, तो फिर आप ऐसे उनके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं। Thank you, thank you my dear.